नमस्कार दोस्तों, online agriculture ई प्लेटफॉर्म पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे जो RPSC 1st Grade Agriculture Lecturer का एग्जाम हुआ है उसकी आंसर की। आ, इसमें 150 क्वेश्चन थे जिसमें से कुछ साइकोलॉजी के क्वेश्चन हैं, तो साइकोलॉजी के क्वेश्चन तो मैं आपको नहीं करवा पाऊंगा, हालांकि मैंने आंसर दिए हैं कुछ के, लेकिन फिर भी आप उन पे भरोसा ना करिएगा, है ना। मेरी तरफ से तो सटीक है वो, लेकिन फिर भी आप देख लीजिएगा। लेकिन agriculture के जो भी आंसर है, क्वेश्चन और उसके जो ऑप्शन है उनका विश्लेषण करके ही आपको आंसर की प्रोवाइड करवाई जा रही है, और उम्मीद है कि मेरे द्वारा प्रोवाइड करवाई गई आंसर की आपके आंसर की आने से पहले प्री विश्लेषण में काफी सहयोग करेगी। तो हम ज्यादा क्वेश्चन पे डिस्कस नहीं करेंगे, एक्सप्लेनेशन नहीं करेंगे, जैसे हमें आदत पड़ी हुई है ना एक्सप्लेनेशन की, बिना एक्सप्लेनेशन अपने चलते ही नहीं है, तो बिना एक्सप्लेनेशन के ही हमें डिस्कस करना है, बिना एक्सप्लेनेशन के ही हमें क्या है यहां पर डिस्कस करना है, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन 150 है, एक्सप्लेनेशन करने लग गए तो मेरे को लगता है 3 से 4 घंटे का टाइम लगेगा। तो चलते हैं वन बाय वन। देखो इस पे जो मार्क लगे हुए हैं वो भी जरूर सही हो जरूरी नहीं है, ये किसी स्टूडेंट का पेपर है और उसी को स्कैन करके मैं आप लोगों को करवा रहा हूं। सबसे पहला क्वेश्चन है, new leaf is a cry gene incorporated transgenic variety, यानी न्यू लीफ है वो क्राइजीन शामिल ट्रांसजेनिक किस्म है, तो ये पोटेटो की किस्म है। यहां पे इसका राइट आंसर आपका 2 नंबर ऑप्शन होगा, ठीक है। एक्सप्लेनेशन पे नहीं चलेंगे, बाद में वन बाय वन अपने जो क्विज सीरीज चलती है इन सभी को डेली पांच दस पांच दस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन लेके चलेंगे। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, मोल्या a serious disease of wheat and barley in certain district of Rajasthan is caused by. Molya Rajasthan के कुछ जिलों में गेहूं और जौ का एक गंभीर रोग है, किसके कारण होता है? बहुत आसान सा क्वेश्चन आया अभी ये, हेट्रोडोरा एवेन्यू, यानी इसका राइट जो आंसर होगा वो आपका तीसरा ऑप्शन राइट होगा, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलें, the act of production of young one in goat is called. Hindi में देख लेते हैं, बकरी में नवगांतुक का उत्पादन कहलाता है, यानी बच्चे देने का क्रिया क्या कहलाती है, तो क्या कहलाती है? किडिंग। इसका भी राइट आंसर क्या होगा? तीसरा नंबर राइट होगा। Soil depth for orange cultivation, देखो जनरली जब आप ओरचार्ड लगाते हैं, बाग लगाते हैं, तो मर्दा की गहराई जो है वो 2 मीटर रखी जाती है। कितनी रखी जाती है? 2 मीटर है वो रखी जाती है। भी जहां बाग लगाओगे वहां की मर्दा को आप पहले देखेंगे तो आपके दिमाग में पीएच, जल निकास, ठीक है, मर्दा कणाकार संरचना के साथ साथ उसकी गहराई भी दिमाग में रहनी चाहिए। तो कितनी गहराई कम से कम होनी चाहिए? 2 मीटर। कोई भी बाग लगाते हो तो कम से कम 2 मीटर गहराई होनी चाहिए। मेरे हिसाब से यहां इसका आंसर है वो फर्स्ट माना जाएगा, ठीक है। तो यहां पे इसका आंसर फर्स्ट आएगा।
नेक्स्ट चलें अगले क्वेश्चन में, mango variety Arunika developed by, आम की किस्म अरुणिका कहां से विकसित की गई है? तो आम की जो अरुणिका किस्म है वो central institute of sub tropical horticulture है ना, कहां से डेवलप की गई है? Central institute of sub tropical horticulture. ये कहां पर है आपका? लखनऊ के अंदर है। कहां पर है ये? लखनऊ के अंदर है। CISH से डेवलप की गई है, central institute of sub tropical horticulture. तो इसका राइट आंसर तीसरा, मैं बता रहा हूं ना, इस पे जो टिक लगे हुए हैं वो स्टूडेंट के अकॉर्डिंग भी लगे हुए हैं ना, तो जो मैं यहां पे आंसर लिख रहा हूं वही सही है। तो अरुणिका वेराइटी CISH Lucknow से डेवलप की गई है, इसका राइट आंसर तीसरा होगा। Rain shelter are use for production of, देखिए जो रेन शेल्टर है वो जनरली किसके प्रोडक्शन के काम में लिए जाते हैं? तो वेजिटेबल, फ्लावर और फ्रूट के प्रोडक्शन के काम में लिए जाते हैं। तो यहां पर राइट आंसर होगा दो नंबर। अब बहुत सारे स्टूडेंट ये भी चाहेंगे कि बताएं कि कितनी मेरिट जाने के चांसेस है, कितना क्या है, तो इस पर अपने बाद में डिस्कस करेंगे। लेकिन हाँ, इस एग्जाम सॉरी इस सॉल्यूशन के बाद एक मोटा मोटा आइडिया मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। रेन शेल्टर यानी देखो रेन का सबसे ज्यादा जो खतरा है वो सब्जियों को, फूलों को और फलों को है। तो रेन शेल्टर में ज्यादातर सब्जियां, फूलों और फलों की खेती की जाती है। ठीक है, तो छठे का राइट आंसर क्या था? दूसरा ऑप्शन आपका राइट था। नेक्स्ट आगे बढ़ू मैं, देखिए अगला क्वेश्चन है आपका सेवन नंबर। इस क्वेश्चन ने आपको थोड़ा सा घुमाने के लिए ring formation on horn of buffalo start at age of, भैंस के सींग पर छल्ले बनने प्रारंभ होते हैं। देखो पहला छल्ला तीन वर्ष की आयु में बनता है। आप फॉर्मूला लिखते हो ना टू प्लस वन वाला, तो क्यों? क्योंकि तीसरे साल पहला बनता है इसलिए टू प्लस वन लिखते हो आप। तो राइट आंसर क्या होगा? तीन नंबर जो ऑप्शन है वो आपका राइट होगा। क्वेश्चन अच्छे हैं और एक्सप्लेन करेंगे तो मजा आएगा, लेकिन बाद में जब एक्सप्लेनेशन के साथ हम चलेंगे। नेक्स्ट है where is the Prosopis cineraria based on the silviculture system prominent. Prosopis cineraria यानी खेजड़ी आधारित वन संवर्धन प्रणाली कहां की प्रमुख है? आप अच्छी तरह से जानते हैं कि जो खेजड़ी है वो एरिड रीजन का है, मरुस्थल का वरदान है, कुछ सोचना ही नहीं था और राइट आंसर बिना सोचे कर देना था, arid and semi arid region. शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्रों के लिए खेजड़ी अपने आप में एक वरदान का काम करता है। तो आठवें का दूसरा ऑप्शन राइट है। ठीक है, शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्र। Which of the following is not the advantage of preparing balance sheet. देखो बैलेंस शीट का क्या फायदा है, बैलेंस शीट का क्या एडवांटेज है।
सबसे पहले है provide information about present position of farm asset. Farm परिस्थिति के पूर्वानुमान मूल्य का ज्ञान होता है, मतलब इनमें से कौन सी चीज है वो आपका बैलेंस शीट नहीं बताता है। तो provide information about present position of farm asset, जो फार्म असेट है उनकी प्रेजेंट पोजीशन तो बताता है, इस बात में तो कोई डाउट नहीं है, ये तो सही नहीं हो सकता है। Provide information about liabilities on farm, जो फार्म की लाइबिलिटीज है, देनदारियां हैं, उनके बारे में भी बताता है। Provide information about profit and loss on farm, मतलब जो फार्म का लाभ नुकसान है उसको बताता है। करते हैं बात। Provide information about financial soundness of the farmer, जो फार्मर है, देखो फार्मर के पास असेट कितने हैं, लाइबिलिटीज कितनी हैं, उन दोनों से पता लग जाता है कि फार्मर कितना साउंड है, तो ये बात भी बताता है। इसका मतलब जो आ, प्रॉफिट और लॉस है ये नहीं बताता है। तो जो बैलेंस शीट है वो किस चीज को नहीं बताती है, फार्म के लाभ हानि का नहीं बताती है। बाकी तो जनरली असेट के बारे में भी बताती है, लाइबिलिटीज के बारे में भी बताती है, और फार्म फार्मर कितना स्ट्रोंग है, कितना आर्थिक रूप से आर्थिक रूप से सुदृढ़ है, इसके बारे में भी बताती है। तो पहली, दूसरी और चौथी चीज तो बताई जाती है, लेकिन लाभ हानि नहीं बताई जाती है। वैसे तो आप लोग सिर्फ आंसर की चेक करना चाहते हैं, लेकिन मुझे ये भी कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि जो प्रॉफिट लॉस है वो किससे पता लगता है, उसका हिसाब किताब कहां रहता है। तो चलिए इसका राइट आंसर मैंने आपको बता दिया है। तीसरा, ये क्वेश्चन मेरा करवाया हुआ है क्विज के अंदर, और अभी तक जितने भी क्वेश्चन आए उनमें से एक क्वेश्चन नहीं करवाया क्विज में, बाकी सारे करवाए हुए हैं। Who describe adolescence as a particularly crucial period for the identity formation? अब देखो स्टूडेंट, ये है साइकोलॉजी का क्वेश्चन। किसने किशोर अवस्था को पहचानना निर्माण पहचान निर्माण के लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण अवधि के रूप में वर्णित किया है? तो मेरे हिसाब से इसका राइट आंसर है इरेक्शन। बाकी आप लोग देख लीजिए देख लीजिएगा, साइकोलॉजी पे मेरा कोई ज्ञान नहीं है, मैंने तो ये आंसर गूगल करके बताया है, ठीक है, या किसी से पूछ के बताया है। तो इरेक्शन इसका हो सकता है, ये आप क्लियर कर लीजिएगा। जो अपना सब्जेक्ट ही नहीं है भाई, उसमें कैसे अपने मुंह मार सकते हैं। चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है इन विटीवर। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ना, और सीधा सीधा आपको क्विज में करवाया 15-20 दिन पहले ही। In vetiver essential oil extracted from, vetiver में जो वाष्पशील तेल है वो जड़ से निकाला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है which is an example of root cutting. Root cutting का एग्जाम्पल क्या है भाई? मतलब रूट कटिंग से आप प्रोपोगेशन किस में कर सकते हैं? पीच में, बिग्नोनिया में, ग्रेप्स में या फिग में? देखो अलग-अलग यूट्यूबर अपने अपने हिसाब से आंसर दे रहे हैं, लेकिन जहां तक मेरा मानना है कि आप फिग के अंदर रूट से भी क्या कर सकते हैं, रूट कटिंग से भी प्रोपोगेशन कर सकते हैं। और मेरे हिसाब से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा वो फोर्थ होगा। मेरे हिसाब से कोई कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन भी नहीं है, क्योंकि बिग्नोनिया मान रहे हैं, बिग्नोनिया में सीड और सॉफ्टवुड कटिंग से ही प्रोपोगेशन होता है। फिग में भी हालांकि प्रोपोगेशन की बात करें तो फिग के अंदर प्रोपोगेशन हार्डवुड कटिंग से होता है, लेकिन रूट कटिंग से भी प्रोपोगेशन किया जा सकता है। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? चौथा आंसर है वो आपका राइट होगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन में है optimum brooder temperature at height of 2 inch above the floor level should be. Brooder की 2 फीट फर्श से ऊंचाई होने पर अनुकूल तापक्रम क्या होता है? तो देखिए 2 इंच ऊंचाई पर ब्रूडर घर के अंदर जो उपयुक्त तापमान होता है वो 98 से 107 डिग्री फारेनहाइट होता है। और इसका राइट आंसर आपका क्या होगा? फोर्थ जो है वो आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, तो नेक्स्ट अपने अगले क्वेश्चन में चलें। इसका फोर्थ एक्सप्लेनेशन तो अब देंगे नहीं, क्वेश्चन बहुत सारे हैं। Amount of water present in plants, पौधे में किस मात्रा में जल पाया जाता है? देखो पौधे में जो जल की मात्रा होती है वो 90% होती है, 90% तक पौधे में जल होता है। तो इसका भी राइट आंसर क्या है? फोर्थ ऑप्शन है वो आपका राइट है। ठीक है, अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट अपना 15वां जो क्वेश्चन है वो है which of the following is not include in the test of three R is three R's credit principle. Economics का क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी 3 आर ऋण प्रस्ताव में शामिल नहीं है? पहले आर का मतलब है रिटर्न फ्रॉम इन्वेस्टमेंट, बिल्कुल ठीक है। दूसरा रीपेमेंट कैपेसिटी, ठीक है। तीसरा है रिस्क बियरिंग एबिलिटी, ये तीनों तो है, इसका मतलब चौथा नहीं है ना। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? फोर्थ होगा, यानी थ्री आर क्रेडिट प्रिंसिपल में ये चौथा आर प्रिंसिपल नहीं है, शुरू वाले तीन है, तो राइट आंसर फोर्थ होगा इसका। बड़े नेक्स्ट, अच्छा क्वेश्चन है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सिंपल क्वेश्चन है, बहुत बार अपने क्विज में भी डिस्कस हुआ है। NABARD is establish on the basis of recommendation of which committee? ये आप जानते ही हैं, शिवरामन कमेटी की सिफारिश से नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई 1982 को हुई थी, पढ़ते ही है ना। तो यहां पर राइट आंसर कौन सा है आपका? दूसरा ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट है disease pellagra is related to. देखो वैसे तो पेलेग्रा डिजीज है मेनली बी थ्री की कमी से, उसके बाद बी फाइव की कमी से होता है, लेकिन यहाँ बी कॉम्प्लेक्स का असर रहता है और इनमें से जो थोड़ा इफेक्ट आ सकता है वो विटामिन बी टू का आता है। थ्री होता, फाइव होता, इवन सेवन होता तो ज्यादा सटीक होता, लेकिन बी टू का भी प्रभाव रहता है। तो यहाँ पर मेरे हिसाब से जो राइट आंसर आपका माना जाएगा वो पहला ऑप्शन है वो माना जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट चलें अगले क्वेश्चन में। Central Institute of Agriculture Engineering is situated, केंद्रीय कृषि इंजीनियरिंग संस्थान स्थित है तो कहां पर है ये? भोपाल। यानी इसका जो राइट आंसर है, <coughs> सॉरी, इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा होगा? भोपाल होगा। यानी सी आई ए ई जो है वो कहां पर है? भोपाल के अंदर है। Which one of the following is a principle of class, अगर आपको याद हो तो मोस्ट इंपोर्टेंट कंसीडर्ड करवा के मैंने आपको क्विज के अंदर बताया था, क्योंकि इंस्टीट्यूट बहुत सारे होते हैं, सात आठ इंस्टीट्यूट ही मैंने आपको मोस्ट इंपोर्टेंट बताए थे। आप अपनी क्विज में से देख लीजिए, उसमें ये मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट बताया था मैंने आपको, एक ये और दूसरा काजरी। नेक्स्ट है which one of the followings, है ना, काजरी और दो इंस्टीट्यूट को मैंने कहा था कि ये आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो ये क्वेश्चन देख लीजिए आप। Which of the following is a principle of classical conditioning theory, निम्न में से कौन सा शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत का नियम है? ये आपका साइकोलॉजी का क्वेश्चन है, बट इसका right answer principle of extinctions होगा, विलोपन का नियम होगा शायद तक, है ना। मैंने कहा था साइकोलॉजी वालों के लिए मैं गारंटी नहीं लेता, मैंने कहा ना, मैंने भी इधर उधर से ही पता करके आंसर बताए हैं इनके, तो ये तीसरा ऑप्शन इसका राइट होगा। An insect that is parasitic and lay its egg on other insect is called parasitoids होता है, पैरासिटोइड्स होता है, ठीक है, परजीवी व्यायाम होता है। इसका राइट आंसर ए ऑप्शन है। अब तक जितने भी agriculture के आपके क्वेश्चन आए हैं इसमें से, उसमें से मैंने आपको एक क्वेश्चन नहीं करवाया था, बाकी जितने अभी तक मैं बता चुका हूं सारे के सारे यूट्यूब क्विज पे करवाए क्वेश्चन है। आप छान लो और आपको लगता है कि अभी तक जो करवाए में से एक को छोड़ के कोई क्वेश्चन नहीं करवाया तो आप मुझे कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। agriculture की जो क्विज चलती है, मैं पेड कोर्स की बात नहीं कर रहा हूं, वो तो दूर की बात है। नेक्स्ट चलें अपने Gestation period of cow is approximate. Gestation period तो सारे के सारे क्विज में मैंने करवाए हैं, वैसे हर कोई करवाता ही है। गेस्टेशन पीरियड कितना होता है, गाय का गर्भकाल कितना होता है? दो सौ अस्सी दिन का होता है ना, नौ महीने से थोड़ा बहुत ऊपर होता है। नेक्स्ट हम बात करें incorporation of two or more genes governing a single trait in a variety for resistant to disease is known as. रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए एक ही विशेषता को नियंत्रित करने वाले दो या दो से अधिक जीनों का समावेश यानी ट्रांसफर कहलाता है।
अच्छे तरीके से आपको करवाया हुआ है और क्विज में करवाया हुआ है। और मैंने कहा था अगर फील्ड से संबंधित कोई भी बात आ जाए और उस समय डिजीज रेसिस्टेंट की बात आ जाए तो बैक क्रॉस याद रखना है और अच्छे तरीके से करवाया हुआ है। ये चौथा ऑप्शन है वो आपका राइट होगा। ठीक है, अभी तो मैं वो क्वेश्चन बता रहा हूं जो जनरली क्विज में करवाए हुए हैं। The process of parturition in cow is called as, गाय में प्रसव की क्रिया कहलाती है। आपको आती भी है, करवाई हुई भी है और सभी जानवरों की करवाई हुई है। काल्विंग कहलाता है। क्या कहलाता है? काल्विंग कहलाता है। ठीक है, आंसर बिल्कुल सटीक होंगे। अगर बोर्ड उनको नहीं मानेगा तो अपने उसको चैलेंज भी कर सकते हैं, अपने पास ऑथेंटिक प्रूफ भी रहेंगे। The way in which the message is handle before it is placed on the channel is called. Channel में मैसेज को डालने से पहले उसको प्रभावी बनाने के लिए जो भी किया जाता है वो ट्रीटमेंट कहलाता है। राइट आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन होगा। फर्स्ट ऑप्शन करवाया हुआ क्वेश्चन है क्विज के अंदर और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है साइकोलॉजी से है और इस क्वेश्चन को अपने हाथ नहीं लगाएंगे। Knowledge of education psychology is not essential for a teacher because it, एक शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान का ज्ञान आवश्यक होता है क्योंकि यह knowledge of educational psychology is not essential, not essential बोला है। एक शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान का ज्ञान आवश्यक होता है, यहां लिख दिया इसने नॉट एसेंशियल, नॉट एसेंशियल यानी मतलब आवश्यक नहीं होता। इस क्वेश्चन में भाई थोड़ी गड़बड़ है, देख लेना। Knowledge of educational psychology is not essential for a teacher because, मतलब एजुकेशनल साइकोलॉजी का ज्ञान टीचर के लिए जरूरी क्यों नहीं होता, और ये बोल रहा है जरूरी क्यों होता। ऑप्शन देख लेते हैं। सिलेबस समझने में सहायता करता है, दूसरा विद्यार्थी की स्टाइल को समझने में सहायता करता है, विद्यार्थी की तुलना करने में सहायता करता है, अधिमकर्ता तथा उसकी शारीरिक गुणों को समझने में सहायता करता है। ये तीनों तो ठीक है, मेरे को लगता है ये हो सकता है। अगर नोट एसेंशियल पूछा है तो नोट एसेंशियल के लिए तो पहला आंसर आना चाहिए। मैं एक अनुमान लगा रहा हूं, साइकोलॉजी दिखा रहा हूं अपनी, है कितनी सही मुझे नहीं पता ये। तो इंग्लिश में कुछ अलग लिखा हुआ है, हिंदी में कुछ अलग लगा। यहां हिंदी में लिखा है ज्ञान आवश्यक होता है और यहां लिखा है ज्ञान की आवश्यकता नहीं है साइकोलॉजी के लिए। किस बात के लिए? तो ज्ञान की आवश्यकता सिलेबस को समझने के लिए साइकोलॉजी पढ़ने की तो मेरे हिसाब से जरूरत नहीं पड़ेगी। तो राइट आंसर क्या आएगा? फर्स्ट इस क्वेश्चन में देख लेना, हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज का पंगा है, लेकिन पेपर पे ये लिखा जाता है कि हिंदी और इंग्लिश में कंट्रोवर्सी आती है तो इंग्लिश को कंसिडर्ड किया जाता है, वो अब आप लोग देख लीजिए। हालांकि जो agriculture में agriculture supervisor वाले में पिछली बार जो क्वेश्चन आया था वही कुछ गोभी में खाने योग्य भाग वाला जो आया था, उसमें हिंदी में कुछ अलग लिखा, लिखा था, इंग्लिश में कुछ और लिखा हुआ था। तो फिर क्या किया गया, उस पर स्टूडेंट ने रिट भी लगाई थी और वो डिलीट भी हुआ था, रिट भी लगाई थी और डिलीट भी हुआ था। लेकिन फिर भी एक पेपर में यह बात भी लिखी होती है ये देखो जाहिर सी बात है, जो एक आधे नंबर से अटकते हैं ना उन स्टूडेंट के लिए बहुत मैटर करते हैं ये क्वेश्चन जो होते हैं। तो पिछली बार क्या था, कुछ ऐसा था, फूल गोभी में खाने योग्य भाग, तो एक हेड लिखा था, कर्ड लिखा था। जो हिंदी में फर्स्ट ऑप्शन था ना वो इंग्लिश में सेकंड ऑप्शन था, इस तरह से उटपटांग था और क्वेश्चन को डिलीट कर दिया था सिर्फ लैंग्वेज डिफरेंस होने की वजह से। और दूसरा पक्ष ये भी होता है, पेपर में ये लिखा होता है कि और हिंदी और इंग्लिश में अगर कंट्रोवर्सी है तो इंग्लिश को कंसिडर किया जाएगा। लेकिन मैं कह रहा हूं, हाँ, मेरे से ये मत पूछना कि अब हम क्या करें। मैंने कहा, बता दिया है कि एक एग्जाम्पल है आपके सामने सुपरवाइजर के क्वेश्चन का, जिसको डिलीट इसी वजह से किया गया है, तो आप उसको देख लीजिएगा। नेक्स्ट है theory of learning which totally depend on the observable behaviour is associated with which of the theory of the learning. सीखने का सिद्धांत जो पूरी तरह से देखने योग्य व्यवहार पर निर्भर करता है, सीखने के किस सिद्धांत से जुड़ा हुआ है? ये बिहेवियरिस्ट से जुड़ा हुआ है शायद। ये भी साइकोलॉजी का है, इसका राइट आंसर तीसरा ही होगा जहां तक मुझे पता है। तो इसमें थोड़ा सा श्योर हूं मैं, फुल्ली श्योर तो नहीं हूं जितना agriculture के क्वेश्चन में। The disorder characterized by the abnormally low level of calcium in the blood of parturient cattle is called. यानी ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछ लिया। प्रसवोन्मुखी मवेशियों के रक्त में कैल्शियम के असामान्य रूप से निम्न स्तर की विशेषता वाले विकार को कहा जाता है। मिल्क फीवर, देख लेना क्विज में करवाया हुआ है। ट्राइकोग्रामा मिन्यूटम कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है, कौन से, अच्छी तरह से क्विज में कराया हुआ है। ट्राइकोग्रामेटिडी से है ना, ट्राइकोग्रामेटिडी फैमिली होती है उससे बिलोंग करता है। यहां तो अंधा स्टूडेंट भी इस क्वेश्चन को राइट करके आ रहा था, तो राइट आंसर कौन सा होगा, दूसरा ऑप्शन है वो आपका राइट होगा। नेक्स्ट चले अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है who develop, who develop the experience cone to the classify audio visual materials. Quiz में मोस्ट इंपोर्टेंट जोर देते हुए करवाया था एडगर डेल ने। एडगर डेल में मैं जो बोल रहा हूं क्विज में करवाए, वो यूट्यूब की क्विज में करवाए हुए क्वेश्चन है, तो ये दूसरा राइट होगा। Which of the following statement is not correct in respect of the contribution of agriculture in India. ये थोड़ा सा आ, मतलब कॉम्प्लिकेटेड सा क्वेश्चन है। देखो इसमें यह पूछा गया है कि गौर करना इस क्वेश्चन पे, Which of the following statement is not correct in respect of contribution of agriculture in India? कौन सा कथन भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि के योगदान से संबंधित सही नहीं है? The share of agriculture has got decline in last decade. Last decade में, लास्ट दशक के अंदर agriculture का टोटल इनकम में शेयर घटा है, बिल्कुल घटा है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। जीडीपी घटी है पिछले दशक में आप देखोगे तो।
यहां तो डिकेड दे रखा है भी पिछले दशक में, है ना, नहीं दे रखा। Which of the following statement not correct in respect of the contribution, हाँ डिकेड नहीं दे रखा, ऐसा है इन्होंने ये बोला है कौन सा कथन भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि के योगदान से संबंध में सही नहीं है। तो the share of agriculture has got decline in last decade, अच्छा यहां दिया हुआ है पिछले दशकों में अर्थव्यवस्था में कृषि का हिस्सा कम हुआ है, बिल्कुल कम हुआ है। पहले भारत की बहुत सारी आबादी कृषि पे निर्भर थी और मोस्ट ऑफ जो पैसा था वो कृषि से धीरे धीरे घटता गया, अब कहां पे आ गया, 18-19% पे रह रहा है लगातार। दूसरा है पिछले दशकों में रोजगार के लिए कृषि पर निर्भरता बढ़ी है, नहीं बढ़ी भाई, निर्भरता घटी है। लगातार कृषि से रोजगार पर, मतलब रोजगार के लिए कृषि पर निर्भरता घटती जा रही है, तो ये तो संबंध नहीं रखता है। Agriculture has been important source of foreign exchange, कृषि विदेशी व्यापार का प्रमुख स्रोत रहा है, ठीक ठाक रहा है, बहुत प्रमुख तो नहीं रहा, लेकिन इसकी तुलना में तो फिर ये तीसरा भी ठीक है। Self dependence has the increase in food grain production, खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भरता बढ़ी है, ये भी ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें पिछले दशकों में रोजगार के लिए कृषि पर निर्भरता बढ़ी है, तो ये बात अभी मैच नहीं हो रही है और इसका जो सटीक आंसर आ सकता है वो दूसरा आ सकता है। सटीक आंसर है वो कौन सा आएगा, दूसरा आएगा, ठीक है, तो यहां दूसरा आंसर राइट होगा। नेक्स्ट है which is considered for the partial budgeting, जो पार्शियल बजट है उसको हम कौन सी कॉस्ट के अंतर्गत रखते हैं। आशंकिक आय व्यय में सम्मिलित की जाती है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एक्सप्लेन भी किया जाए तो बढ़िया है, लेकिन यहां एक्सप्लेन नहीं करेंगे, अभी मैं आपको आंसर बता देता हूं। जो पार्शियली बजट होता है, आशंकिक आय व्यय होता है, वो ओनली अपॉर्चुनिटी कॉस्ट के अंदर आता है। किसमें आएगा, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट में आएगा। राइट आंसर कौन सा होगा, दूसरा राइट होगा। नेक्स्ट है the genotype which is use as a the maintainer for the male male sterile line. जब हम साइटोप्लाज्मिक जेनेटिक मेल स्टेरिलिटी की बात करते हैं तो तीन लाइनें पढ़ते हैं, ए लाइन, बी लाइन और आर लाइन। तो ए लाइन है वो तो सीड पेरेंट्स है, बी लाइन है वो मेंटेनर होती है और आर लाइन जो होती है वो रिस्टोरर लाइन होती है। तो यहां पर मेंटेनर लाइन पूछा है तो मेंटेनर लाइन कौन सी होती है, बी लाइन होती है। राइट आंसर कौन सा होगा, दूसरा ऑप्शन है वो आपका राइट होगा, ठीक है। नेक्स्ट चले, अगला क्वेश्चन है which type of soil cover maximum area in Rajasthan. Rajasthan में कौन सी मिट्टी सबसे ज्यादा एरिया कवर करती है? बहुत बार बताया और क्विज में भी बताया हुआ है, सैंडी सॉइल भारत में, सॉरी राजस्थान में सबसे ज्यादा एरिया कवर करती है। राजस्थान के 11 से 12 जिलों में आपको सैंडी सॉइल ही देखने को मिलती है, बलुई मर्दा ही देखने को मिलती है। तो राइट आंसर कौन सा आएगा, तीसरा ऑप्शन है वो आपका राइट होगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलें, biological ameliorations of salt affected soil can be done by. पहली बात तो इसने ये यहां तक बात सीमित कर दी कि बायोलॉजिकल सुधार कौन सा है।
जो साल्ट अफेक्टेड मृदाएं हैं उनका जैविक सुधार कौन सा है? जल प्लावन और निक्षालन, ये बायोलॉजिकल थोड़ी हुआ, ये तो फिजिकल हुआ। फ्रीक्वेंट इरिगेशन, ये भी कैसा हुआ? कल्चरल हुआ, मैनेजमेंट से संबंधित हुआ। तीसरा application of farm yard manure. Farm yard manure क्या है? एक ऑर्गेनिक चीज है, बायोलॉजिकल चीज है। एप्लीकेशन ऑफ जिप्सम केमिकल है, तो राइट आंसर बायोलॉजिकल एमरिलेशन पूछा है, तो कौन सा होगा? Application of farm yard manure, गोबर की खाद का प्रयोग करना। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, which one is group approach in communication. Communication में ग्रुप अप्रोच कौन सी है, संचार का समूह दृष्टिकोण कौन सा है? पर्सनल लेटर इंडिविजुअल है, फील्ड डे, फील्ड डे जो होता है, इन्होंने ग्रुप अप्रोच इन कम्युनिकेशन पूछा है, तो फील्ड डे है ये तो जाहिर सी बात है ग्रुप में ही आता है। फ्लैश कार्ड है ये भी ग्रुप में आता है। सर्कुलर लेटर है ये मास में आता है। ऐसा कैसे हो सकता है भाई? देखो पर्सनल लेटर है ये इंडिविजुअल है, ठीक है। फील्ड डे या फील्ड टूर जिसको आप बोलते हैं, फील्ड डे या फील्ड टूर बोलते हैं, ये तो ग्रुप कम्युनिकेशन में ही आता है। फ्लैश कार्ड भी ग्रुप कम्युनिकेशन में आता है और सर्कुलर लेटर है वो आपका मास कम्युनिकेशन, और इन्होंने ग्रुप अप्रोच पूछा है। देखो भाई इसमें दोनों ही में से कोई सा भी माना जा सकता है। हो सकता है एग्जामिनर ने जिस समय अपना माइंड सेट किया है उसको फ्लैश कार्ड के अंदर रखा हो, क्योंकि फ्लैश कार्ड के अंदर कितने लोग हो सकते हैं, मैक्सिमम 30 से 35 हो सकते हैं और एक 20 से 25 का भी ग्रुप हो सकता है। तो मेरे हिसाब से तो यहां पे हो सकता है एग्जामिनर ने तीसरा समझा है, फील्ड डे एक ही आदमी के लिए खेत में घूमन, तो ऐसा तो नहीं होता भाई। फील्ड डे या फील्ड टूर जो होता है वो कई किसानों को लेके जाया जाता है, तो वो भी किसके अंदर आता है, ग्रुप कम्युनिकेशन के अंदर आता है। ये दो ऑप्शन है, ये क्वेश्चन आप देख सकते हो और डिलीट वगैरह ये सब चीजें भी आप देख सकते हो। और <clears throat> जहां तक है मुझे आ, मेरी खुद की जो बुक है उसमें भी मैं देख लेता हूं, क्या पता किसी तरह का मुझे कंफ्यूजन हो। फ्लैश कार्ड है, फील्ड डे नहीं भाई, फील्ड डे ग्रुप के अंदर ही आएगा 100% है ना, तो ये गड़बड़ है मामला यहां। दूसरा और तीसरा दोनों ही ग्रुप कम्युनिकेशन अप्रोच में आते हैं, दोनों ही ग्रुप कम्युनिकेशन में। Which theory say people construct their own understanding and knowledge of the world by experiencing things and reflecting on those experience? Psychology का क्वेश्चन है। लोग चीजों का अनुभव करके और उन अनुभवों पर चिंतन करके दुनिया की अपनी समझ और ज्ञान का निर्माण करते हैं, कौन सा सिद्धांत यह कहता है?
फिर साइकोलॉजी का है, कोई साइकोलॉजी स्पेशलिस्ट कुछ बताए तो वो ठीक है, लेकिन मेरे हिसाब से चौथा ऑप्शन राइट होगा, निर्मितवाद, कंस्ट्रक्टिविज्म, कंस्ट्रक्टिविज्म है ना। साइकोलॉजी के क्वेश्चन की मेरी कोई गारंटी नहीं है, बट राइट आंसर चौथा हो सकता है। नेक्स्ट पैराक्वाट, पैराक्वाट आप जानते हैं वीडीसाइड है। पैराक्वाट पूछा है क्या है, बहुत लॉटरी वाला क्वेश्चन दिया आपको, एक खरपतवार नाशी है, फर्स्ट ऑप्शन है वो इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है wheat variety Janak got wiped out from cultivation due to which disease. गेहूं की किस्म जनक किस रोग के कारण खेत से समाप्त हो गई? तो ये हुई है करनाल बंट से, है ना, यही माना जा रहा है। हालांकि जब ये वेराइटी आई थी इसमें लीफ रस्ट की भी प्रॉब्लम थी, लेकिन रेसिस्टेंट वर्क हुआ था इस पे, लेकिन जो कल्टीवेशन से मतलब इसको आउट कर दिया गया वो करनाल बंट की वजह से किया गया। राइट आंसर तीसरा है। Early sowing time of groundnut, groundnut का अर्ली सोविंग टाइम क्या है? देखिए वैसे तो सिंपली जून का जो लास्ट वीक होता है या लास्ट के जो टेन डेज होते हैं वहां से लेकर बीस जुलाई तक इसे क्या है मतलब जनरली बीस जुलाई तक इसकी सोविंग चलती है। आप देखेंगे मेजर ग्रोइंग एरिया कौन सा है, गुजरात है और राजस्थान है, तो यहां पे यही चलता है। लास्ट वीक ऑफ जून से लेकर बीस जुलाई तक इसकी सोविंग देखने को मिलती है। तो इसमें अर्ली सोविंग पूछा है, तो अर्ली सोविंग जो होगी फिर वो कब होगी, फर्स्ट वीक ऑफ जून होगी, फर्स्ट वीक ऑफ जून होगी। इसका राइट आंसर क्या होगा, तीसरा ऑप्शन है वो राइट रहना चाहिए, ठीक है। थर्ड वीक ऑफ जून तक चलती रहती है जो अर्ली बुआई होती है, तो वो जनरली कंसिडर्ड किया जा सकता है, लेकिन ये क्लियर कट कहीं नहीं मिलेगा। तो मेरे हिसाब से इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट वीक ऑफ जून, जून का पहला सप्ताह इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट पुस्सा हिमज्योति, ये नहीं करवाया हुआ क्वेश्चन मेरा फोर्टीन नंबर जो है, ये जनक वाला भी क्विज में नहीं करवाया हुआ है, मैं क्विज की बात कर रहा हूं जो यूट्यूब की क्विज की है ना। नेक्स्ट अपने बात करें पुस्सा हिमज्योति, पुस्सा हिमज्योति बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से करवाया हुआ है आपको, और सेल्फ ब्लांचेड वैरायटी के लिए भी मैंने इसको स्पेशली मेंशन किया था। कॉलीफ्लावर की वैरायटी है पुस्सा हिमज्योति और इंपॉर्टेंट वैरायटी, ये क्विज में करवाया हुआ है। Advance organiser model of teaching is given by, ये वैसे तो आपका साइकोलॉजी का क्वेश्चन है, शिक्षण का अग्रिम संगठन प्रतिमान दिया गया है। देखो जनरली जो आप agriculture वाले स्टूडेंट है वो साइकोलॉजी नहीं पढ़ते हैं, तो ये साइकोलॉजी सिर्फ फर्स्ट ग्रेड वालों के लिए आती है, ठीक है। तो यहां साइकोलॉजी के भी बीच में क्वेश्चन है। तो advance organiser model of teaching is given by Ausubel, किसने दिया था? ओसुबेल ने दिया था। दूसरा ऑप्शन है वो यहां पर राइट होगा। नेक्स्ट है which of the options is studied in educational psychology, ये भी आपका साइकोलॉजी मनोविज्ञान का, ये क्वेश्चन भी मैंने देखा भी नहीं है और मुझे पता भी नहीं है ना, इसका आंसर क्या होगा, इसको छोड़िए। नेक्स्ट चलते हैं, Which insect is not managed by the Beauveria bassiana? देखिए जो ब्यूवेरिया बेसियाना है इससे कौन से कीट का मैनेजमेंट नहीं करते हैं? व्हाइट फ्लाई का तो धड़ाले से करते हैं, थ्रिप्स का भी करते हैं, एफिड का तो लोकाट्स का नहीं करते, यानी टीडी का नहीं करते हैं। चौथा ऑप्शन है वो आपका राइट होगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है which of the following is not assigned work, ये करवाया हुआ है आपको क्विज के अंदर question. Which of the following is not assigned work of the regulated market committee in Rajasthan? निम्न में से कौन सा राजस्थान की नियमन मंडियों का कार्य नहीं है? तो राजस्थान की जो नियमन मंडियां है उसके कार्य कौन सा नहीं है? पहला है to provide transport facility from the village to mandis, गांव से मंडियों तक परिवहन सुविधा उपलब्ध करवाना। To resolve conflicts of farmer and middleman, यानी कृषक एवं विपणन के मध्यस्थ जो विवाद होते हैं उनको निपटाना। To provide modern storage facility for agriculture product, कृषि उत्पादों हेतु आधुनिक भंडारण सुविधा उपलब्ध करवाना। और immediate arrangement are made for the payment of product produce, उपज के भुगतान हेतु तत्काल आ, तत्काल व्यवस्था, उपज के भुगतान हेतु तत्काल व्यवस्था की जाती है। तो इसके लिए राइट आंसर देखो, जनरली कृषक और विपणन मध्यस्थों के बीच विवाद है उसको निपटाया जाता है, कृषि उत्पादों हेतु आधुनिक भंडारण सुविधा उपलब्ध करवाई जाती है और उपज के भुगतान हेतु तत्काल व्यवस्था की जाती है, यानी सेम डे पेमेंट की जाती है। ये रेगुलेटेड मार्केट कमेटी का काम है, लेकिन ये काम नहीं है कि गांव से शहर तक जो भी प्रोडक्ट है उसको लाया जाए। तो यही तो यही तो पूछा था कि निम्न में से कौन सा राज्य की निम्न मंडियों का कार्य नहीं है, तो पहला नहीं है, ठीक है। ये भी आपको क्वेश्चन है वो करवाया गया रेगुलेटेड मार्केट कमेटी के अंदर, ठीक है, और क्विज में करवाया हुआ है। नेक्स्ट अगला चलते हैं अपने pure milk production is affected by which of the followings. ये तो आपने कर ही दिया होगा कि निम्न में से कौन सा कारक शुद्ध दूध उत्पादन को प्रभावित करता है। Health and cleanliness of animal, पशु का स्वास्थ्य एवं सफाई, जनरली ये तो जाहिर सी बात प्रभावित करेगी। Health and hygiene of milkman, दूधिया का स्वास्थ्य एवं सफाई, जो दूध निकाल रहा है भाई जाहिर सी बात है उसके द्वारा भी तो दूध में संक्रमण हो सकता है, तो ये भी ठीक है। Layout and structure of dairy, दुग्धशाला की बनावट एवं संरचना, ये भी प्रभावित करती है। तो तीनों ही चीज प्रभावित करेगी, राइट आंसर इसका चौथा ऑप्शन होगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है percentage of organic matter in mineral soil. देखो मिनरल सॉइल में ऑर्गेनिक मैटर कितने से मिनरल सॉइल में ऑर्गेनिक मैटर कितने से कम होता है। देखो इसका राइट आंसर आपका फर्स्ट माना जाएगा। हालांकि फूड एंड agriculture ऑर्गेनाइजेशन कहता है कि जिन मृदाओं में 30% से कम ऑर्गेनिक मैटर है वो ऑर्गेनिक सॉइल है, लेकिन आपकी जो 12वीं की बोर्ड की बुक है, है ना, आप तो हिंदी की बुक देख लेना, मेरे पास इंग्लिश की बुक है ना, इसका जो चैप्टर है <clears throat> इसका चैप्टर रहेगा आपका चैप्टर रहेगा इसका भाई, सोइल के नाम से चैप्टर है एक, है ना, सोइल के नाम से चैप्टर है। उस चैप्टर में आपको दूसरे ही पेज पे, मेरे पास इंग्लिश मीडियम की बुक है इसलिए मैं आपको पेज नंबर तो एक्यूरेट नहीं बताऊंगा, लेकिन चैप्टर बता रहा हूं। तीन नंबर जो चैप्टर है, अब उसमें राजस्थान का लिटरेचर है, राजस्थान के लिटरेचर से ही आप चैलेंज कर सकते हो। एफए की, एफएओ का जो लिटरेचर है या एफएओ की वेबसाइट है उससे नहीं कर पाओगे ना आप। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पे कि जो राजस्थान के जितने भी लिटरेचर है उनके अंदर यही लिखा हुआ है, इवन आईसीआर के लिटरेचर है उनके अंदर भी यही लिखा हुआ है कि जिन मृदाओं में बीस परसेंट से कम कार्बनिक पदार्थ है वो ही क्या है, ऑर्गेनिक सॉइल। तो ये है कई जगह, लेकिन हमें हमारे यहाँ लोकल के लिटरेचर के हिसाब से चलना होगा, जिसके आधार पर आप चैलेंज कर सको। तो राइट आंसर क्या आएगा, फर्स्ट ऑप्शन है वो आपका राइट आएगा ना, लेस देन ट्वेंटी परसेंट ही माना जाएगा, आप निश्चित हो जाइए ना। और अगर गलत भी मान ले तो आप, ये किताब होगी agriculture की, होगी ग्यारहवीं क्लास की, सॉरी agriculture ग्यारहवीं क्लास की बुक है, agriculture ग्यारहवीं क्लास की बुक होगी, हिंदी मीडियम की भी होती है, ठीक है, ये इंग्लिश मीडियम की है, सेम राजस्थान बोर्ड की है, वो सीबीएसई बोर्ड की बात नहीं कर रहा, राजस्थान बोर्ड की बुक है, ठीक है। सीबीएसई में तो मेरी खुद की बुक लगती है, लेकिन ये राजस्थान बोर्ड की बात कर रहा हूं मैं। राजस्थान की बोर्ड की बुक में तीसरे चैप्टर में कृषि विज्ञान की ग्यारहवीं की बुक जिसमें तीसरा चैप्टर उसमें आपको ये मिल जाएगा। तो आप मान लो थर्टी परसेंट वाला मान भी ले, उस हिसाब से दो, दो नंबर आंसर दिया जाएगा, मान भी ले, आप चैलेंज करिए, फर्स्ट मानना ही पड़ेगा, कोई इलाज नहीं है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, फर्स्ट ऑप्शन है वो राइट होगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट अपने बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है आपका डेप्थ ऑफ नर्सरी सॉइल। वो मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि स्टूडेंट बोल रहे थे कि सर आपने ट्वेंटी परसेंट बताया था और ये थर्टी परसेंट से ऊपर कंसिडर्ड ए एफ ओ का कुछ पता नहीं, कुछ स्क्रीनशॉट भेज रहे थे बच्चे, कुछ ऐसा था ना, तो इसलिए मैंने ये थोड़ा सा आपको बताया, अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं है, माना ये जाएगा, बाकी तो आंसर की आएगी तब बात करेंगे। Depth of nursery soil saturated by the formalin. Formalin से अगर आप सेचुरेट करना चाहते हैं यानी निर्जीवीकरण करना चाह रहे हैं सॉइल का, तो पंद्रह से बीस सेंटीमीटर तक करते हैं नर्सरी में, तो चौथा इसका राइट आंसर होगा। Which one is physical mutagen, इनमें से फिजिकल म्यूटाजन कौन सा है? Which one is physical mutagen, यानी जो uh, भौतिक म्यूटाजन है वो कौन सा है? इथिडियम ब्रोमाइड केमिकल है, सोडियम एजाइड केमिकल है, इथाइल मेथेनो मेथेन सल्फोनेट जो है ये भी केमिकल है। आप इससे तो सीधा ही समझ जाते। तो गामा किरणें हैं उनको आप फिजिकल म्यूटाजन में रखेंगे। किसमें रखेंगे? फिजिकल म्यूटाजन के अंदर रखेंगे। नेक्स्ट अगला आपका 50 नंबर क्वेश्चन है, planting of fruit plant by reducing their normal distances. फल वृक्षों का अंतर कम करके लगाने को कहा जाता है, हाई डेंसिटी प्लांटिंग कहा जाता है। एक दिन मैं आपको मिड ऑर्चार्ड करवा रहा था, उस दिन बहुत अच्छे से समझाया था।
और ये म्यूटेशन वाला भी मैंने आपको क्विज के अंदर करवाया, ये तो चलो फिर भी मैंने डेप्थ इसकी नहीं बताई थी, फॉर्मेलिन तो बताया था लेकिन डेप्थ नहीं बताई थी। ये मैंने स्पष्ट करवाया हुआ क्वेश्चन है आपको क्विज के अंदर, ठीक है। उसके अलावा जनरली अपने हाई डेंसिटी प्लांटिंग बहुत अच्छे से आप लोगों को समझाया हुआ है, वो भी क्विज के अंदर मैं बात कर रहा हूं, यूट्यूब की क्विज के अंदर, पेड कोर्स में तो ऑलमोस्ट सारे करवाए हुए हैं। Planting of fruit plant by reducing their normal distance is called as high density planting कहलाएगा, यानी उच्च सघन रोपण कहलाएगा। नेक्स्ट है according to Lumsden's views which of the following is correct as approach educational technology. देखिए क्या है क्वेश्चन, लम्सडाइन के अनुसार शिक्षा तकनीक के निम्नलिखित में से कौन सा उपगम नहीं है? तो उपगम नहीं है ये पूछा गया है क्या, देख लेना भाई, साइकोलॉजी का क्वेश्चन है, कोई मामला गड़बड़ ना हो जाए। सॉरी, उपगम सही है, नहीं नहीं पूछा गया, सही है, सही तो यही है, हार्डवेयर अप्रोच, सॉफ्टवेयर अप्रोच और जनरल अप्रोच, ए ये फर्स्ट वाला राइट होगा। According to Lumsden's views, which of the following is correct as approach educational technology? तो फर्स्ट सही होगा इसका, ठीक है, बाकी आप लोग देख लेना, साइकोलॉजी का क्वेश्चन है, साइकोलॉजी के क्वेश्चन के लिए अपनी कोई गारंटी नहीं है ना। अगला क्वेश्चन है sugar percentage in temporary preservation method. ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन दे दिया भाई। 20 से 55% तक जो चीनी होती है वो टेम्परेरी प्रिजर्वेशन के अंदर ही आती है। मैं तो खुद पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी से हूं, मैंने तो आज तक यही पढ़ा है, लेकिन मेरे हिसाब से जो राइट आंसर माना जाएगा वो 20 से 22 माना जाएगा। फर्स्ट फर्स्ट जो ऑप्शन है वो राइट, क्योंकि बहुत सारे प्रोडक्ट में अपने टेम्परेरी प्रिजर्वेशन के लिए 20 से 25% चीनी का इस्तेमाल करते हैं, तो फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट रहने के चांसेस है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है which of the following acid is more in sweet silage. Sweet silage में कौन सा एसिड ज्यादा होता है? तो स्वीट साइलेज में लैक्टिक अम्ल ज्यादा होता है, और जो जनरली खट्टा आपका साइलेज होता है, सोर साइलेज होता है, उसमें एसिटिक एसिड ज्यादा होता है। तो राइट आंसर क्या होगा? लैक्टिक एसिड राइट होगा। लैक्टिक एसिड है, तीसरा ऑप्शन है वो आपका राइट होगा। स्वीट जो साइलेज होता है उसमें जनरली लैक्टिक एसिड ज्यादा होता है, तीसरा ऑप्शन ठीक है। नेक्स्ट है what is the significance of wax application of fruits. ये तो मैंने आपको क्विज में बहुत बढ़िया तरीके से बताया, और ये जो साइलेज वाला क्वेश्चन है ना, ये कुलवंत सर का क्विज में करवाया हुआ है, आप देख लेना। What is the significance of wax application on the fruit. Fruit पे आप वैक्स चढ़ा दोगे तो चमकदार फल बन जाएगा, बहुत बढ़िया भाई। परत ऊपर बन जाएगी तो पानी का हास भी नहीं होगा, और पानी का हास नहीं होगा, उसके अलावा गैसें अंदर आएगी नहीं, सेल्फ डिग्रेडेशन नहीं होगा, परत बन गई है तो रोगाणु अंदर नहीं जा पाएंगे, तो इससे आयु भी बढ़ेगी, तो अपीयरेंस भी बढ़ेगी और पानी का लॉस भी कम होगा और सेल्फ लाइफ भी बढ़ेगी। इसका मतलब राइट आंसर क्या होगा? चौथा है वो इसका राइट होगा।
नेक्स्ट है which component does not come under the meteorological variable. ये क्वेश्चन अगर कोई गलत करके आ गया तो उसका तो भाई कोई इलाज ही नहीं है। मतलब इन्होंने पूछा है निम्न में से कौन सा कारक मौसम विज्ञान संबंधी चरों के अंतर्गत नहीं आता है। टेम्परेचर आता है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी आता है, वर्षण आता है यानी प्रेसिपिटेशन आता है, सोइल नहीं आता। सीधी सी बात है, ये मौसम का कारक थोड़ी है। राइट आंसर कौन सा होगा? चौथा ऑप्शन है वो राइट होगा। देखो अगला क्वेश्चन है, भाषा अच्छी थी इसकी, the cross of F one hybrid. देखो दो पेरेंट्स के बीच क्रॉस हुआ है, ये आया F1। F1 अब क्या कर रहा है, होमोजाइगस रिसेसिव पेरेंट्स के साथ, होमोजाइगस रिसेसिव पेरेंट्स के साथ क्रॉस कर रहा है, यानी कहने का मतलब क्या है, अप्रभावी जनक के साथ क्रॉस कर रहा है। इसको आप हमेशा से ही टेस्ट क्रॉस बोलते आए हो और ये क्विज में बहुत बार करवाया हुआ है। राइट आंसर कौन सा होगा आपका? दूसरा ऑप्शन है वो राइट होगा। क्लियर है? बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which type of communication is good for the adolescence learner as the teaching learning process. ये भी साइकोलॉजी का ही क्वेश्चन है और इसमें आंसर पता नहीं क्या होना चाहिए मेरे हिसाब से। नेट तो भाई तीसरा दिखा रहा था, बाकी आप लोग देख लीजिएगा। ये साइकोलॉजी का मैं छोड़ रहा हूं इसको। अगला क्वेश्चन आपका, frost is the result of, तुषार परिणाम है। इवोपरेशन, इवोपरेशन तो वाष्पीकरण यानी वाष्प बनना। कंडेंसेशन का मतलब होता है जल वाष्प का ठंडा होकर बूंदों में बदलना, यह भी नहीं है। डैम्प हेज का मतलब होता है पानी की बूंदों की वजह, छोटी छोटी बूंदों की वजह से धुंध आना। तो बचा क्या? सब्लिमेशन। वैसे तो सब्लिमेशन का मतलब ये होता है भी जो जल वाष्प होती है वो सीधी बर्फ में बदल जाती है, यानी बीच में तरल अवस्था लेती ही नहीं है। तो फ्रोस्ट में भी ऐसा देखने को मिलता है कि जो जल वाष्प होती है वो सीधा किस में बदल जाती है? बर्फ में बदल जाती है, तरल अवस्था लेती ही नहीं है। सर्दियों में जब तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस के पास पहुंच जाता है तो जल वाष्प का सीधा बर्फ की बूंदों में बदलना क्या कहलाता है? फ्रोस्ट कहलाता है, जो आपको पौधों की सतह पर देखने को मिल जाता है या घड़े, घास फूस वगैरह पे देखने को मिल जाता है। ये आपको करवाया हुआ था और इसका राइट आंसर क्या होगा? सब्लिमेशन होगा। तीसरा जो ऑप्शन है वो राइट होगा। ठीक है, नेक्स्ट है development of motor skill depend on. ये भाई साइकोलॉजी का क्वेश्चन है, मैं पढ़ के मेरी साइकोलॉजी लगा देता हूं, मुझे पता भी लगे कि ठीक ठाक है या काम चल जाएगा। Neuromuscular maturity, bone density and environment, neuromuscular maturity and environment, none of this. भाई पता नहीं है इसका, पहला भी हो सकता है और कहीं ना कहीं तीसरा भी हो सकता है। ये साइकोलॉजी का क्वेश्चन है, आप जानिए, साइकोलॉजी वाले बताएंगे आपको। Who gave the ability model of the emotional intelligence, ये मैंने गूगल किया है और ये ठीक है मेरे को लगता है। ये भी साइकोलॉजी का क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर क्या होगा? तीसरा ऑप्शन राइट होगा, Salovey and Mayer, Salovey and Mayer होगा, तीसरा ऑप्शन राइट होगा। Which growth retardant is use for the reducing tree vigourness in mango. Mango के अंदर ट्री विगरनेस को घटाने के लिए यानी उसको ऊंचाई को कम करने के लिए तथा जो ऑफ ईयर होता है, यानी जिस समय फलन नहीं आता, अल्टरनेट बीरिड जो वेराइटियां होती है ना एकांतर फलन वाली, उसमें फलन को प्रेरित करने के लिए भी और मैंगो की कैनोपी को कम करने के लिए हमेशा पेक्लाब्यूट्राजोल काम में लिया जाता है। और इसका राइट आंसर कौन सा होगा? चौथा ऑप्शन राइट होगा, ये करवाया हुआ है आपको, चौथा ऑप्शन पेक्लाब्यूट्राजोल। नेक्स्ट अपने चलते हैं अगला question, which of the following cost curve is not U shape? कौन सा लागत वक्र यू आकृति का नहीं होता है? फटाफट बस आंसर पे ही ध्यान दूंगा मैं। ये ये है आपका एएफसी कर्व। एएफसी कर्व का मतलब क्या होता है? एवरेज फिक्स कॉस्ट होता है ना, तीसरा ऑप्शन इसका राइट होगा। Which one of the following, ये बाकी सारे यू शेप के होते हैं, इन्हें पूछा which of the following cost curve is not U shape. ABC, AC, MC ये सारे के सारे यू शेप होते हैं। एएफसी जो होता है वो जनरली यू शेप नहीं होता है, तीसरा ऑप्शन राइट होगा। Which one of the following is not a factor that adversely affect the mental health of the child? ये भाई साइकोलॉजी का आ गया, छोड़ दो इसको। नेक्स्ट है average age of the cow and buffalo, गाय और भैंस की एवरेज एज कितनी होती है? गाय और भैंस की एवरेज एज कितनी होती है? 20 से 23 वर्ष होती है। दूसरा ऑप्शन यहां पे आपका राइट होगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलें, which of the following is not a peculiarity of Indian agriculture market? निम्न में से कौन सी भारतीय कृषि विपणन विशेषता नहीं है? Long chain of middleman, middleman की लंबी चेन है, ठीक है भाई, ऐसी व्यवस्था, ऐसी भारतीय कृषि विपणन की विशेषता है। लैक ऑफ प्राइस नॉलेज, मूल्य संबंधी ज्ञान कम है, ये भी ठीक है। लैक ऑफ फार्मर यूनियंस, कृषक संगठनों का अभाव है, बिल्कुल ठीक है। Well developed cooperative marketing system, यानी ये अच्छे वाली चीज नहीं है, तो चौथा ऑप्शन है वो आपका राइट होगा। नेक्स्ट है पल्स रेट ऑफ फाउल्स, जो आ, मुर्गी वगैरह है उनकी पल्स रेट कितनी होती है? 200 से 400 होती है, 200 टू 400 होती है, ठीक है। चौथा ऑप्शन है वो आपका राइट होगा। नेक्स्ट आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन है any change in behaviour of people as a result of experience. ये उस पर्टिकुलर आदमी का पूछा है कि मेरा बिहेवियर चेंज हो जाए मेरे एक्सपीरियंस से, तो उसको हम क्या बोलेंगे? लर्निंग। और मैं किसी का बिहेवियर चेंज करवा दूं तो वो टीचिंग होगी, तो ये तो क्या होगा? लर्निंग होगा। दूसरा ऑप्शन यहां पे राइट होगा। Determination of the proteome is called as, proteome के निर्धारण को कहा जाता है प्रियोटोमिक कहा जाता है, प्रीटियोमिक्स कहा जाता है, प्रीटियोमिक्स यानी फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट होगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलें, average temperature of okra cultivation, 20 से 30 degree Celsius temperature okra cultivation के लिए बढ़िया होता है, आप किताबों में यही पढ़ोगे। और यहां पे राइट आंसर दो हो सकते हैं, तीसरा और चौथा, लेकिन पक्का चौथा ही होगा, 25 से 30 डिग्री है वो राइट आंसर होगा, ठीक है।
नेक्स्ट हमने बात करें how Lingams define the need of the people in the form of the difference between them. देखिए जो लिंगन्स ने उसने किस प्रकार, सॉरी लिंगम ने किस प्रकार लोगों की आवश्यकताओं को इनके बीच अंतर के रूप में परिभाषित किया है। व्हाट इज, क्या है, क्या हो सकता है और क्या होना चाहिए, इस आधार पे, है ना। वैसे तो इन्होंने बोला क्या है और क्या हो सकता था, ये सही आंसर होता है यहाँ पे, नहीं ये ठीक है। वैसे तो सही तो लिंगन्स ने ये बोला था कि what is, what ought to be, इन दोनों के बीच का डिफरेंस है उसको नीड, लेकिन इन्होंने व्हाट कुड बी भी जोड़ दिया बीच में, लेकिन फिर भी लिंगन की बात से ये पहला ऑप्शन ही मिलता है। तो यहां पे राइट आंसर क्या होगा, फर्स्ट ऑप्शन। यहां कुछ इनके खुद के भी एरर है, ध्यान रखना, कुछ क्वेश्चनों पे आ, सवाल उठेगा लेकिन इस पे नहीं उठेगा क्योंकि और वाले नजदीक नजदीक से सही नहीं है, तो फर्स्ट ही राइट होगा। नेक्स्ट है which one of the following is not a mode of computer aids instruction. ये वो कंप्यूटर वाला आ गया, एक आधा क्वेश्चन आना था ना, मैंने आपको बताया था, तो ये वो क्वेश्चन है, तो ये तो मेरे को भी नहीं आता। नेक्स्ट है fruit type of guava, guava में फल का प्रकार कौन सा होता है? तो गुआवा का तो फल का प्रकार बेरी सर्च करवाया हुआ है specially. Which of the following insect does not feed during the adult stage. वैसे तो ये सारे ही खाते हैं, लेकिन अडल्ट स्टेज में लेक इंसेक्ट है वो न के बराबर खाता है, तो फर्स्ट आंसर इसका राइट होगा। मिलीबग का अडल्ट नुकसान पहुंचाता है, गंदी बग का भी पहुंचाता है, एफिड का तो पहुंचाता ही पहुंचाता है, बचा कौन, लेक इंसेक्ट, तो राइट आंसर लेक इंसेक्ट ही कंसिडर्ड होगा। Where is the origin of the Karan freeze, ये तो सबको ही आता है भाई, करवाया हुआ भी है, ये तो कुलवंत सर करवाते हैं वैसे, लेकिन ये तो मैंने भी करवा रखा है आपको। देखो where is the origin of Karan freeze, तो ये एनडीआरआई करनाल से डेवलप की गई, आप अच्छी तरह जानते हो। नेक्स्ट है the poultry birds from a day old to six week of age, मतलब एक दिन से लेके छह सप्ताह तक की आयु का तो चिक होता है, ठीक है, और छह से आठ वाला उसको आप वो ब्रॉयलर बोलते हो, और आठ से बारह वाले को आप रोस्टर बोल देते हो, बारह से बीस वाले को आप ग्रोवर बोल देते हो, बीस से ऊपर वाले को आप लेयर बोल देते हो। तो इसका तो मेरे हिसाब से चिक आंसर राइट होगा, दूसरा ऑप्शन है वो आपका राइट होगा, ठीक है। बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट क्वेश्चन है which goat breed has ear like deer, यानी हिरण जैसे कान वाली जो ब्रीड है वो बारबरी है। हिरण जैसे कान वाली जो ब्रीड है वो कौन सी है, बारबरी है। कौन सी बकरी के हिरण जैसे कान होते हैं, बारबरी बकरी के होते हैं। नेक्स्ट है world climate is related to, climate शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है ना, मैंने इंपॉर्टेंट बोलते हुए आपको करवाया था कि क्लाइमेट शब्द है वो कौन सी भाषा का है, ग्रीक भाषा का है। Which disease is cause by protein deficiency, quiz में भी करवाया हुआ कवासिक्योर जो होता है, बेरी बेरी बी वन की कमी से, स्कर्वी सी की कमी से, ऑस्टोमेल्सिया ए की कमी से और कवासिक्योर प्रोटीन की कमी से, चौथा राइट होगा। Requirement of dry matter in food as per 100 KG body weight in cow family, तो क्या हो जाएगा 2.5 किलो। गाय वंश में प्रति 100 किलो शारीरिक भार पर भोजन में शुष्क पदार्थ ढाई किलो दिया जाता है। Which bio agent is generally used to control the fungal disease as seed treatment और some amendments? ये आप अच्छी तरह जानते हो, ट्राइकोडर्मा काफी फेमस है, इसमें कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं है। Weight of ewe of Chokla breeds, जो चोकला ब्रीड है उसकी जो मादा होती है उसका वजन लगभग 24 से 32 किलो होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? चौथा ऑप्शन होगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, which of the following practice of the demonstration is used to compare two techniques, old and new? इसका क्या राइट होगा? रिजल्ट डेमोन्स्ट्रेशन, ओ सॉरी, तो इसमें आपका जो राइट आंसर है वो क्या होगा? रिजल्ट डेमोन्स्ट्रेशन होगा, यानी फर्स्ट आंसर। ये आपको क्विज में करवाया हुआ क्वेश्चन है। How many worker bee are there in the colony of honey bee? इसमें 20 से 80 हजार होते हैं, ठीक है। तो 20 से 80 हजार होते हैं, तो इसके हिसाब से आपका राइट आंसर कौन सा होगा? तीसरा ऑप्शन है वो राइट होगा। So is the part of, so part किसका होता है? देसी प्लाऊ का होता है, करवाया हुआ है विथ डायग्राम कराया हुआ है ना, विथ डायग्राम आपको करवाया हुआ है, तो देसी प्लाऊ के अंदर सो पार्ट होता है, ठीक है। नेक्स्ट अपने बात करें Apis mellifera belong to which family? Apis mellifera कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है? एपिएडी फैमिली से बिलोंग करता है, दूसरा ऑप्शन राइट है। The seed act was passed in which year in India? Pass तो 1900 पास पूछा है भी कब पारित हुआ था, तो किस वर्ष अधिनियम आया था? 1966 में, लागू तो 1969 में हुआ था, वो पूछा ही नहीं है, उसकी बात ही नहीं करनी है, तो दूसरा और ऑप्शन में भी नहीं है, तो दूसरा ऑप्शन इसका राइट है। इसने कंफ्यूजन छोड़ा ही नहीं, आपको ऑप्शन ही नहीं दिया कंफ्यूज करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one is not the basic function of the communication? Information तो सबसे मेन है ही, कमांड आज्ञा देना वैसे तो एक तरह से कम्युनिकेशन का पार्ट तो है, लेकिन फंक्शन में तो नहीं रखेंगे अपने। इन्फ्लुएंस है, इवोल्यूशन है, तो दूसरा आंसर इसका राइट हो सकता है ना, दूसरा ऑप्शन है वो इसका राइट हो सकता है, तो दूसरा इसका राइट होगा। नेक्स्ट अपने बात करें, अगला क्वेश्चन है, which of the following practice of the demonstration is used to compare two techniques old and, ये तो करवा दिया ना, वापस वही आ गया भाई। The mitosis the longest phase, ये तो आप अच्छी तरह जानते हो और थोड़े दिन पहले ही क्विज में करवाया था आपको, प्रोफेज है। Which is the most useful earthworm used for the making the vermicompost in Rajasthan? Epigean होते हैं वो है, और आइसीनिया फोर्टिडा एपेजिक प्रकार का ही होता है, ये भी आपको क्विज में करवाया हुआ है, तीसरा ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट 90 नंबर साइकोलॉजी का क्वेश्चन है, छेड़ेंगे नहीं अपने। Blast of rice is caused by which of the following pathogen? Quiz में भी करवाया हुआ है, पायरिकुलेरिया ओराइजी, राइट क्या होगा? पायरिकुलेरिया ओराइजी, दूसरा ऑप्शन इसका राइट होगा। नेक्स्ट अपने चलें, Who founded the Indian Pathological Society? Indian Pathological Society quiz के अंदर करवाया हुआ है, अच्छे से करवाया हुआ है, डॉक्टर बी बी मुंडुकर ने स्थापित किया था। कमर्शियल प्रोपोगेशन मेथड इन बेर अच्छी तरह करवाया, रिंग बडिंग है और रिंग बडिंग के बाद टी बडिंग है और टी बडिंग के बाद आई बडिंग है, तो देख लो इसमें से कौन सा है, टी बडिंग दूसरा राइट होगा क्योंकि रिंग बडिंग ऑप्शन में ही नहीं है। नेक्स्ट है Central Institute of Medicinal and Aromatic Plant is situated in which city. अभी एक दो दिन पहले ही, एक दो दिन तो नहीं, दस बारह दिन पहले ही एक बार मैं ये करवा रहा था, तो बच्चा बोला ये कब से आ गया लखनऊ में, ये तो आपका आनंद में है। तब मैंने बताया था एनआरसी है आनंद के अंदर, है ना, मेडिसिनल एंड एरोमेटिक प्लांट का, और सी मैप है वो कहां है, लखनऊ में। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, लखनऊ, सी मैप लखनऊ के अंदर है। ये डिस्कस भी हुआ किसी बच्चे के साथ। In direct seed sowing method seed rate of the paddy, यानी धान की सीधी बुआई में बीज की मात्रा काम में लेते हैं, ब्रॉडकास्टिंग में तो सौ लेते हैं, और अगर आप जनरली क्या है सीड ड्रिल से बो रहे हैं, जनरली आप सीड ड्रिल से लगा रहे हैं, डायरेक्ट सोविंग कर रहे हैं, डायरेक्ट सीड का डाल रहे हैं, सीडलिंग नहीं तैयार कर रहे, तो आप जनरली साठ किलो लेते हैं। तो इसने डायरेक्ट सोविंग, इसने ब्रॉडकास्टिंग शब्द तो यूज ही नहीं किया है, तो हम कौन सा राइट मानेंगे, दूसरा। ब्रॉडकास्टिंग में छिटकुआ विधि में चावल सौ लगते हैं, वो भी तो डायरेक्ट सोविंग ही है, और मशीन से भी सोविंग कर रहे हो वो भी तो डायरेक्ट सोविंग है, उसमें साठ किलो लेते हैं तो साठ से सत्तर, और मेरे हिसाब से इसका राइट आंसर दो नंबर है वो माना जाएगा। नेक्स्ट है which state of India is ranked first in the wool production. Bharat में कौन सा राज्य ऊन उत्पादन में प्रथम है, ये तो आप अच्छी तरह से जानते हैं, ऊन उत्पादन में प्रथम राज्य कौन सा है, राजस्थान है, ये तो पूछने की जरूरत नहीं है, सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट है which of the following chemical is currently used to the refrigerant for preservation of the frozen semen. जो फ्रोजन सीमन है, यानी कहने का मतलब जो वीर्य का शीतलन है वो लिक्विड नाइट्रोजन में किया जाता है, किसमें, लिक्विड नाइट्रोजन में किया जाता है। तो राइट आंसर कौन सा है, चौथा ऑप्शन है। The length of the oestrus cycle in cow, गाय के अंदर जो स्ट्रस साइकिल है, मध्य चक्कर है, वो 21 दिन का यानी 18 से 24 दिन के बीच का होता है। ये थोड़े दिन पहले क्विज में करवाया था, ये भी क्विज में करवाया था, और इसका राइट आंसर कौन सा होगा, तीसरा होगा। The response of the plant to the relative length of the light and dark period is called as, बहुत बार करवाया जा चुका है, फोटो पीरियोडिज्म बोलते हैं, फोटो पीरियोडिज्म कहते हैं, ठीक है। For a study of farming system the best PRA exercise, तो बेस्ट पीआरए एक्सरसाइज जो होती है वो ट्रांसेक्ट वॉल होता है, यानी ट्रांसेक्ट वॉक जो होता है, ट्रांसेक्ट ट्रांसेक्ट वॉक जो होता है वो एक क्या है, जनरली बेस्ट पीआरए एक्सरसाइज होती है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, फर्स्ट होगा। वाटर रिक्वायरमेंट ऑफ पोटेटो अच्छी तरह जानते हैं, पोटेटो की वाटर रिक्वायरमेंट होती है वो 500 से 700 mm होती है। कितनी होती है, 500 से 700 mm होती है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन में, आंसर की पे चलना है तो ज्यादा डिस्कस तो है नहीं यहाँ पे। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, which is the intermediate day plant. बहुत अच्छे से स्पेशली करवाया हुआ है, शुगर केन है इंटरमीडिएट डे प्लांट, मध्यवर्ती प्रतिदीप्तकालिता पौधा शुगर केन है। Name of the satellites of India which was the develop for the educational purpose, लिखा हुआ है इसने खुद ही लिख दिया एजुसेट, है ना। तो राइट आंसर क्या होगा, तीसरा होगा। Which of the following is level, ये तो क्वेश्चन नहीं बोल रहा था अभी, मुझे आंसर लगा दो, मेरा लगा दो, मेरा मैं सही हो जाऊंगा। देखो EDUSAT. Which of the following is level of the Lawrence Kohlberg moral development theory, निम्न में से कौन सा लॉरेंस कोलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत का स्तर है? ये आपके साइकोलॉजी का है, वैसे कन्वेंशनल लेवल होता है, परंपरागत स्तर होता है, बाकी क्रॉस चेक कर लेना भाई। आ, मैंने तो गूगल किया और गूगल पे सारी चीजें सही मिले, कोई जरूरी नहीं होता है। The transferring of young seedling into another bed, transplanting या प्रिकिंग बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? ट्रांसप्लांटिंग या ट्रांसप्लांटिंग या क्या बोल देंगे? प्रिकिंग। दूसरा ऑप्शन है वो राइट है। नेक्स्ट है the basic chromosome number is denoted. ये बड़े अच्छे तरीके से मैंने एन और एक्स के बीच में डिफरेंस बताया। अब जिन्होंने क्विज देख रखी है उनको याद होगा। तो ये होगा बेसिक क्रोमोसोम नंबर हमेशा किससे डिनोट किया जाता है? एक्स से डिनोट किया जाता है। दूसरा राइट होगा। और ये बहुत लंबा टाइम लेके मैंने आपको समझाया था, मतलब अच्छा टाइम लेते हुए समझाया था। नेक्स्ट है the standard crop geometry of guava plant. मैंने बताया छह से आठ होती है, तो छह से आठ के बीच में कौन सा आ रहा है? छह आ रहा है, तो राइट आंसर। गुआवा की प्लांटिंग डिस्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा याद रखिए, हर एग्जाम में पूछी जाती है। Ricardian theory is related to, Ricardian सिद्धांत किससे संबंधित है? ये रेंट से संबंधित है। फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट होगा, रेंट से संबंधित। हालांकि इन्होंने वेज से संबंधित बहुत सारी बातें दी है, लेकिन ये रिकार्डियन थ्योरी जो है वो रेंट से संबंधित है। जनरली किससे संबंधित है? रेंट से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट अपने चले अगला क्वेश्चन 109 नंबर जो क्वेश्चन है वो है solar treatment against the loose smut of wheat was recommended by Luthra और इसके साथियों ने, ना। तीसरा ऑप्शन राइट है इसका। Determination of the base sequence of the DNA molecules is called as DNA sequencing, यानी डीएनए के आधार पर अनुक्रमण को निर्धारित करने को कहा जाता है, डीएनए सीक्वेंसिंग कहा जाता है। दूसरा ऑप्शन है वो राइट है। नेक्स्ट है नट खट, है ना, गुलाब की वैरायटी आपसे पूछ ले और वो आपको आ जाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये बड़ी मजे की बात है कि ये वैरायटी मैंने क्विज में करवाई थी और अपनी बुक में भी है। Nutcut is the variety of miniature rose, miniature rose की वैरायटी है। किसकी है? मिनिएचर रोज की वैरायटी है। नेक्स्ट अपने बात करें which test is more reliable for the estimating the general combinability, बताया हुआ है कि सामान्य संयोजन क्षमता अनुमान लगाने के लिए कौन सा परीक्षण अधिक विश्वसनीय है? तो सबसे अधिक जो है वो टॉप क्रॉस रहता है। कौन सा? टॉप क्रॉस रहता है। टॉप क्रॉस से आप जनरल कंबाइन एबिलिटी है वो जान सकते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर कौन सा रहेगा? दूसरा ऑप्शन है वो आपका ठीक है। नेक्स्ट है 113 number question, which of the following is not affecting the factor of market surplus. जो मार्केट सरप्लस है उसको कौन सा कारक प्रभावित नहीं करता है? क्वांटिटी ऑफ प्रोडक्ट ये तो करती है, ये तो सारा खेल है। साइज ऑफ फार्म भी करेगा, फार्म बड़ा है तो ज्यादा प्रोडक्शन होगा, कम हो तो कम होगा। Size of farmer family, farmer है वो कितना मतलब रखेगा और कितना बेचेगा तो वो भी करेगा ही। क्वालिटी प्रभावित नहीं करती है, तो दूसरा ऑप्शन है वो आपका राइट होगा। नेक्स्ट है which of the following is the found in upper jaw of ruminants animals. जो जुगाली करने वाले पशु है उनके ऊपरी जबड़े पे क्या होता है? अच्छी तरह से बताया हुआ है, डेंटल पैड होता है। ए स्मॉल वाटर स्टोरेज, ये भी करवाया हुआ क्वेश्चन है। A small water storage structure for the collecting and the storing run off water is called. Run off water को रोकना हमेशा डैम का काम है, चेक डैम आएगा। राइट आंसर कौन सा होगा? तीसरा ऑप्शन है वो आपका राइट होगा। A short duration pre-shipment और pre-storage treatment practice to cut flower is known as pulsing. बहुत अच्छे से करवाया, 2 से 20% सुक्रोज के सॉल्यूशन प्लस जर्मिसाइड डाल के कट फ्लावर को रखना पल्सिंग कहलाता है। राइट आंसर कौन सा होगा इसका? तीसरा ऑप्शन है वो आपका राइट होगा। ठीक है, नेक्स्ट आगे चलें अपने, अगला क्वेश्चन है आपका, which one is not a PCR based molecular marker techniques. इसको मेरे नॉलेज से बता रहा हूं, मुझे कंफर्म नहीं किया मैंने ज्यादा इसको। राइट, इसका तीसरा आंसर एसएसआर होना चाहिए। ठीक है, एसएसआर, इसमें किंतु परंतु हो सकती है, बट मैं नेक्स्ट सेशन में इसको जस्टिफाई कर दूंगा। एक तो ये और एक जो टेम्परेरी प्रिजर्वेशन वाला है ना, क्योंकि 20 से 55% शुगर टेम्परेरी प्रिजर्वेशन में ही होता है, तो अब वो क्या कंसीडर करते हैं तो वो नेक्स्ट सेशन में। Metalaxyl is a systematic fungicide used to the control which group of the disease. Oomycetes जो ग्रुप होता है, ओमाइसीटीज ग्रुप के जो डिजीज होते हैं उनको कंट्रोल करता है। नेक्स्ट है emitter is related to drip irrigation, तो राइट आंसर क्या होगा? इरिगेशन होगा। ठीक है, 119 का दूसरा होगा। Which river is related to buffaloes breed Neeli. Sutlej का पानी नीला, नीली रावी, सतलज रिलेटेड है नीली जो रावी भैंस है उससे। Which of the following breeds of cow is, भैंस की नस्ल नीली का संबंध किस नदी से है? सतलज से है। Which of the following breeds of cow is heaviest. गाय की सबसे भारी भरकम जो नस्ल है वो कौन सी? भारतीय नस्लों में पूछा है तो भारतीय नस्लों में सबसे भारी भरकम कौन सी है? कांकरेज है। ठीक है, नेक्स्ट चले अपने।
Which is the secondary nutrients, ये तो आता ही होगा आपको, बहुत बार बताया है और उसके, आ, सॉइल हेल्थ कार्ड में भी बहुत बार अपने डिस्कस करते हैं, सल्फर है। नेक्स्ट अपने बात करें, ये दोनों माइ-, आ, माइक्रो है और ये प्राइमरी है। The chromosome of a cell arrange according to their length is known as karyotypes, first right होगा। Which fibre is called as queen of textile, madam ने जिस दिन आपको क्विज करवाई थी उसमें बताया था सिल्क फाइबर, चौथा ऑप्शन इसका राइट है। किस रेशे को वस्त्रों की रानी कहा जाता है? रेशम के रेशे को कहा जाता है। The following is the disadvantage of cooperative learning. Cooperative learning का डिसएडवांटेज आप पढ़ लोगे तो आपको हो सकता है पता लग जाए। निम्न में से सहयोगात्मक की कमी है, पता नहीं, देख लेना आप भाई, मेरे को नहीं पता साइकोलॉजी का, ज्यादा गौर करेंगे तो आ जाएगा आंसर। वैसे कॉमन सा है मेरे हिसाब से क्वेश्चन पढ़ने में, लेकिन अपने को सारे क्वेश्चन करवाने। फुल्ली मैच्योर रेड और yellow fruit stage of date is known as doka and khalal stage. तो राइट आंसर कौन सा है? डोका या खलल स्टेज है, जिसमें भारत में खजूर तोड़े जाते हैं। भारत में डोका या खलल अवस्था में ही तोड़े जाते हैं। दूसरा ऑप्शन है वो आपका राइट है 126 का। नेक्स्ट है अगला question, who is the known as the father of canning? Nicholas Appert है भाई। राइट आंसर क्या होगा? तीसरा ऑप्शन है वो आपका राइट होगा। तीसरा ऑप्शन है वो आपका राइट होगा। Name the tall breed of the goat famous for the good milk yield as well as meat. यहां आपसे पूछा है name the tall breed of goat famous for good milk yield as well as meat. मतलब दी प्रोजेनी नस्ल है, पश्मीना भाई उनके लिए ठीक है, जामनापारी, कश्मीरी और बारबरी। बारबरी तो छोटी है, सिटी ऑफ गॉड है, इसने टॉल ब्रीड बोला है तो कौन सी होगी? जामनापारी। राइट आंसर कौन सा होगा? दूसरा। Two or more chromosome replication with the act of the nuclear और सेल डिवीजन इज कॉल्ड एज। नाभिकीय या कोशिकीय विभाजन के बिना दो या दो से अधिक गुणसूत्र प्रतिक्रिया को कहा जाता है एंडोमाइटोसिस। क्या कहा जाता है? एंडोमाइटोसिस कहा जाता है। फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट होगा। नेक्स्ट है विच ग्रंथ is related to the weather forecasting. Weather forecasting से रिलेटेड ग्रंथ है वो कौन सा है? अच्छा क्वेश्चन है। ऋग्वेदा, अथर्ववेदा, वृथा, शांतिया और सामवेदा, बताइए कौन सा है भाई? तो इसका राइट जो आंसर है वो कौन सा है? बृहत बृहत संहिता है। बृहत संहिता में सही है, तीसरा ऑप्शन है वो इसका राइट है। Which fruit belong to dry and hot climate? Simple है, पाइनएप्पल नहीं है, ग्रेप्स नहीं है, बनाना नहीं है, तो पोमग्रेनेट है। दूसरा option. Intensive agriculture district programme IADP is also known as package programme है। दूसरा ऑप्शन है वो राइट है। हाँ, एक चीज और, ये जब पैकेज पर देखो इसका तो राइट आंसर कौन सा है आपका? पैकेज प्रोग्राम। 132 का तो कौन सा है? पैकेज प्रोग्राम है। लेकिन मुझे एक क्वेश्चन याद आया, वो मैंने शायद आपको क्या आंसर बताया उसका, हैंडेड नंबर, उसको अपने चेक करते हैं।
अब वो क्वेश्चन पता नहीं कितने नंबर था अपना, एक क्वेश्चन हो सकता है मैंने आपको गलत आंसर बता दिया हो। जस्ट एक मिनट स्टूडेंट, कहीं आपसे ही करके आए और एक क्वेश्चन की वजह से चिंताएं बढ़ जाए किसी की। हाँ, ये था हंड्रेड नंबर क्वेश्चन। देखिए हंड्रेड नंबर क्वेश्चन का for a study of farming system, ये एक्सटेंशन का क्वेश्चन है ना, उसको देख के याद आया। For a study of the farming system the best PRA exercise, transect wall, resources mapping, timeline, Venn diagram, ये सब ठीक है, लेकिन इसका राइट आंसर सही कर लेना। अभी दूसरा होगा रिसोर्सेज मैपिंग आएगा, कौन सा आएगा? रिसोर्सेज मैपिंग। हंड्रेड का टू नंबर आंसर राइट आएगा, हंड्रेड का टू नंबर आएगा, ठीक है। तो ये देख लेना, सॉरी पीछे मैंने आपको गलत बता दिया। लास्ट क्वेश्चन था अपना, intensive agriculture district programme is also known as package programme के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है southern breed of cow belong to which country? दो गाय, सॉरी साउथर्न नहीं है, शॉर्ट हॉर्न है। गाय की शॉर्ट हॉर्न नस्ल किस देश की है? इंग्लैंड की है। शॉर्ट हॉर्न किसकी है? इंग्लैंड की है। Leghorn breed is related to which class of poultry? Leghorn मुर्गी की नस्ल किससे संबंधित है? भूमध्य सागरीय यानी मेडिटेरियन रीजन की है, ठीक है। इसका फर्स्ट है और इसका फोर्थ है। Seed rate of hybrid tomato most most important करते हुए करवाया हुआ है, ये तो क्विज में भी है और ये भी क्विज में मोस्ट इंपोर्टेंट। मैंने कहा टमाटर, बैंगन, मिर्च तीनों में से किसी एक ही हाइब्रिड की सीड रेट पूछेंगे। ए ऑप्शन है वो आपका राइट है, फर्स्ट ऑप्शन है वो आपका राइट है, ठीक है। In India share of livestock production in total agriculture income, total agriculture income में तो पच्चीस परसेंट से ऊपर कंट्रीब्यूशन है, तो यहां तो लास्ट डेटा चौथा दिया हुआ है, तो आप कितना मान के चलिए, बाईस परसेंट तो मान के चलिए, क्योंकि यहां क्या है जनरली सोलह, अठारह, बीस, बाईस दिया हुआ है। तो इंडिया का लाइव स्टॉक जो प्रोडक्शन है इसका agriculture की इनकम में जो कंट्रीब्यूशन है वो बाईस से ज्यादा ही है, तो यहां मिनिमम मिनिमम कितना दिया हुआ है, बाईस दिया हुआ है, तो आपका बाईस है वो सही जाएगा, बाईस परसेंट ठीक है इसका। Which is variety of kharif onion, kharif onion की जो वैरायटी है वो अर्का कल्याण है, वह अनियन फिफ्टी थ्री भी है। मैंने कहा ना खरीफ वाली याद कर दीजिए, तो अर्का कल्याण जो है वो खरीफ की भी है, ए ऑप्शन इसका राइट होगा। Average body temperature of sheep, sheep की एवरेज बॉडी टेम्परेचर कितना होता है, एक सौ तीन पॉइंट पांच फारेनहाइट के आसपास है, तो उनचालीस डिग्री सेल्सियस के आसपास हो जाएगा। आ, दूसरा इसका राइट है। नेक्स्ट चले, नेक्स्ट है Sinduri Bhagwa is the variety of, है ना, ये तो हमेशा ही आती है भाई, पीछे भी सुपरवाइजर में भी आई थी, पोमग्रेनेट की है, काफी फेमस भी आज के टाइम और एक्सपोर्ट क्वालिटी भी आ रही है इसकी। A book study of the thinking written by, a study of thinking, ये साइकोलॉजी का क्वेश्चन है, ये जेरोम बर्नर ने लिखी है, ये फर्स्ट राइट है। Who develop the branching program instruction learning, शाकीय अभिकर्मक अनुदेशन अधिगम किस किसने विकसित किया था? ये भी साइकोलॉजी का है, सिकनर ने विकसित किया था। The origin palace of India alloy is, India alloy का ओरिजिन पैलेस, इंडियन एलोय का पूछा है तो इंडिया है, राइट आंसर क्या होगा यहाँ पे? आ, इंडियन एलोय है वो इंडिया से ही ओरिजिनेटेड है, तीसरा ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। पॉलिनेटर वेराइटी, ग्वारपाठा धरत कुमारी का उत्पत्ति स्थल, तो धरत कुमारी जो इंडियन धरत कुमारी है उसका जो ओरिजिन है वो कौन सा है? भारत है। अब इंडियन पूछा है क्योंकि एलोय इसने स्पेशल तो मेंशन नहीं, नहीं किया, भी जाति कौन सी है, अगर ये जाति मेंशन करते तो कुछ का ओरिजिन है वो डिफरेंस भी देखने को मिलता है, जैसे अपने दक्षिणी पश्चिमी अफ्रीका भी देखने को मिलता है, तो दक्षिणी पश्चिमी अफ्रीका जैसा तो यहाँ कुछ लिखा है, नॉर्थ अफ्रीका जरूर लिखा हुआ है। अब इंडियन एलोय कोई स्पेशल स्पीसीज अगर मेंशन होती तो वहां हिंदी में तो मेंशन ही नहीं है, तो इसका क्या राइट मानेंगे? तो ये तो देखो इनका ही इशू है, तो ये क्वेश्चन हो सकता है लैंग्वेज वाइज थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, फिर भी थोड़ा सा क्रॉस चेक कर लेते हैं क्योंकि अफ्रीका, एशिया, यूरोप, अमेरिका अलग अलग जातियों का अलग अलग है भाई। चलिए देखते हैं इसका क्या मानते हैं, इसमें मैं कुछ ज्यादा कमेंट नहीं करूंगा अभी क्योंकि ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। अगर ये स्पीसीज दे देता, पर्टिकुलर मेंशन कर देता और हिंदी में इन्होंने मेंशन की नहीं है तो तो मैं इसका डायरेक्ट बता देता। कनाडा नहीं है, वेस्ट इंडीज भी नहीं होगा, अरबियन पेनिसुलर रीजन में है इंडियन एलोई जो है, और अरेबियन पेनिसुलर रीजन में फिर अफ्रीका का कुछ हिस्सा पड़ जाता है। अफ्रीका का भी हिस्सा नॉर्थ तो नहीं पड़ेगा, नॉर्थ अफ्रीका हो सकता है भाई, नॉर्थ अफ्रीका भी इसका ओरिजिन है वो हो सकता है, ठीक है। ये डाउट में अगले सेशन में अपने बात करेंगे। 142 का जो राइट आंसर है वो पहला भी हो सकता है, मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है एग्जामिनर पहले को माने, और तीसरा भी हो सकता है, बट मोस्ट प्रोबेबली पहले का मैं पक्का नहीं बोलूंगा। पॉलिनेटर वेराइटी ऑफ आंवला, सबसे ज्यादा वैसे पोलन चकाया और बनारसी प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन ज्यादातर पॉलिनेटर वेराइटी के रूप में आप चकाया जो है उसको लगाते हैं। सबसे ज्यादा जो पॉलिनेटर है उसके रूप में आप कौन सी वेराइटी लगाते हैं, चकाया लगाते हैं। वैसे बनारसी है ना, ये भी अच्छे खासे पोलन है वो प्रोड्यूस करती है। ये मान के चलिए कि ये पोलन 30% है वो वाइबल यानी अच्छे पोलन है वो प्रोड्यूस करती है बनारसी जो है। और चकया है ये भी जनरली क्या है, अच्छे पोलन प्रोड्यूस है वो करती है, अच्छे पोलन प्रोड्यूस कर देती है। और ऑप्शन कौन सा दे रखा है, हाथी जूल दे रखा है, हाथी जूल में तो ऐसा देखने को नहीं मिलता है, तो मेरे हिसाब से राइट आंसर है वो चकया आएगी, चकाया आएगी। बनारसी भी मान सकता है क्योंकि बनारसी में पोलन की संख्या अच्छी बनती है, लेकिन जहां तक है मोस्ट ऑफ जो लिटरेचर है वो चकाया को ही बताएगा। ये भी अगले सेशन में डिस्कस करेंगे। Amount of sulphur reach the soil by the rain, 2 से 3 किलो पर हेक्टेयर। कितना? 2 से 3 किलो पर हेक्टेयर। नेक्स्ट है apomixis in which the bulbils are produced in the inflorescence in the palace of the flower is known as. Hindi में बोल देता हूं, असंग जनन जिसमें पुष्प क्रम में पुष्पों के स्थान पर पत्थर पत्रिकाएं उत्पन्न होती है कहलाती है वेजिटेटिव एपोमिक्सिस कहलाता है। चौथा आंसर इसका क्या है, राइट होगा। नेक्स्ट चलते हैं अगले क्वेश्चन में। Which among the following is known as milky mushroom. Milky mushroom का नाम बताना है, बेस कौन सा है? केलोसाइबे इंडिका है। क्या है? केलोसाइबे इंडिका है। राष्ट्रीय परंपरागत कृषि मिशन है, ये 2015-16 में स्टार्ट हुआ था। In India Phalaris minus develop resistant against which herbicide. Phalaris minus है उसने आइसोप्रोटोयूरान के, भारत में फ्लोरस माइनस ने किस शाकनाशी के खिलाफ प्रतिरोध विकसित कर लिया है? तो आइसोप्रोटोयूरान के प्रति प्रतिरोध उत्पन्न कर लिया है। चौथा राइट है। The process of the gaseous exchange where the oxygen take in and the carbon dioxide liberated outside is called as. Oxygen का लेना, कार्बन डाइऑक्साइड का छोड़ना, भाई ये तो रेस्पिरेशन है। Slip stage is a maturity index for the which vegetables. तो स्लिप स्टेज होती है वो किसमें होती है? मस्क मेलन में होती है। दूसरा आंसर है वो इसका क्या है, राइट है। तो स्टूडेंट जितने भी मैंने आंसर बताए मेरी तरफ से अच्छे विश्लेषण करते हुए बताए हैं। कोई एक दो क्वेश्चन में कुछ ऊपर नीचे होता है तो आप ज्यादा उस पर कोसिए मत, क्योंकि जाहिर सी बात है कि सारे सब्जेक्ट में परफेक्ट होना थोड़ा सा मुश्किल काम है, लेकिन कोशिश यही की गई है कि आपको एक सटीक से सटीक आंसर की मिले, तो उसी प्रयास को आज हमने पूरा किया है यहाँ पे। तो चलिए स्टूडेंट, मैं भगवान से ये विश करूंगा कि आप लोगों का सिलेक्शन हो और आप बहुत जल्दी फर्स्ट ग्रेड बन जाए और राजस्थान सरकार का भी भला हो कि वो आपको जल्दी से जल्दी ज्वाइनिंग दे दे। Thank you.